हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज हम CTET का 7 जनवरी 2022 का पेपर वन का हिंदी का भाग देखेंगे और हिंदी के भाग में हम इसमें 30 क्वेश्चन देखेंगे। इससे पहले आपको ईवीएस के और cdp के 30-30 क्वेश्चन मिल चुके हैं, तो जाकर आप उस उन वीडियो को भी देख सकते हैं। और एक और बात, आपको डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, उसे भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपको क्या नाम वीडियो का अप टू डेट मिल जाए और नए क्वेश्चन मिलते जाए क्विज़ के रूप में, क्विज़ मिल जाए, ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। तो जाकर टेलीग्राम के चैनल को भी ज्वाइन कर लें। चलिए तो समय व्यर्थ करते हैं, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखते हैं हिंदी के सेक्शन में किस तरह के क्वेश्चन है और क्या क्या आंसर है उनके। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपको ये जो 91 से 99 तक पैराग्राफ से दिया गया, तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें 91 का क्वेश्चन क्या करा है, दुनिया में लोग किसके बल पर सफल हुए हैं। अगर आप देखेंगे तो कुछ भी, आप भी अगर किसी परीक्षा की या किसी चीज़ की भी तैयारी करेंगे तो वो परिश्रम के बल पर सफल हुए हैं। तो इसका आंसर सीधे सीधे, अगर आप पैराग्राफ भी ना पढ़ें तो आपको सीधे सीधे आंसर मिल जाएगा, परीक्षा के बल पर। क्वेश्चन नंबर 92 देखते हैं। 92 क्या कह रहा है, अपने कार्य को पूरा करने के लिए कौन सी बात बहुत ज़रूरी है। तो बहुत ज़रूरी क्या है, नकारात्मक बातों से दूर रहें, क्योंकि अगर आप नकारात्मक बातों से दूर नहीं रहेंगे तो कहीं ना कहीं नकारात्मक बातें आपको घेरे रखेंगी और आप कहीं ना कहीं सफल होने की राह पर पिछड़ जाएंगे। बिल्कुल जनरल पैराग्राफ है, अगर आप इसे पैराग्राफ को ना भी पढ़ें तो आप समझ जाएंगे क्या क्या चीज़ें नॉर्मल चीज़ हैं। बहुत से पैराग्राफ CTET में इस तरह के आते हैं कि आप बिना पैराग्राफ पढ़े भी आंसर दे सकते हैं, पर बच्चे तब भी टाइम वेस्ट करते हैं पैराग्राफ पढ़ने में। नेक्स्ट देखते हैं, गद्यांश में सच्ची मनुष्यता के किस गुण को उल्लेख किया गया, तो क्रोध से मुक्त रहना, क्योंकि क्रोध व्यक्ति के जीवन में एक नकारात्मक तौर पर कार्य करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा 3। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है 94 क्वेश्चन, यदि आप अपने लक्ष्य को पाने के लिए दृढ़ संकल्प कर लेते हैं तो क्या होगा, चुनौतियों का सामना करने में मुश्किल नहीं होगी। अगर आप नहीं लेंगे दृढ़ संकल्प तो चुनौती का सामना करना पड़ेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 95 देखते हैं। 95 क्या करा, अब कर्म और उसके बीच कोई तीसरा नहीं हो सकता। वाक्य के अंश में क्या है, चाहे कुछ भी हो जाए कर्म के पश्चात कर्म के पथ से नहीं डगेंगे, यानी कि एक तरह से जो डगर की राह है वो भटकाव नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर दो की बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 96 क्या कह रहा है, सफलता में पड़ते बिल्कुल आसान है, सीधी सीधी ऑप्शन हो जाएगा ता। ये जो पैराग्राफ है यानी कि इसका जो सात तारीख का जो पेपर है, आपने सात जनवरी का जो पेपर देखेंगे आप, तो सात जनवरी 2022 का जो पेपर बहुत ही ईजी है लैंग्वेज सेक्शन। अगर आप सिंपल से इसमें अगर किसी ने बच्चे ने थोड़ा भी पढ़ा है तो वो इसको 90 प्लस मार्क्स लेके चलेगा, मतलब पास हो जाएगा वो। क्वेश्चन नंबर 97 देखते हैं, 97 क्या है, संकट या मुश्किलों को पार करने का अर्थ क्या है, मुसीबतों से ऊब जाना, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 98 कहते हैं क्रोध शब्द क्या है, तो भाववाचक संज्ञा है, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 99 देखते हैं, 99 क्या है, रात दिन में कौन सा समास है, सबको पता है, इसमें कौन सा है, द्वंद्व समास है। रात दिन हो गया, ये स, इस तरह के समास के जो पूछे जाते हैं ये बहुत आसान होते हैं और कहीं ना कहीं हर पेपर में आपको देखने के लिए मिलेगा। ये रिपीट क्वेश्चन है, दोबारा कहना, जो लैंग्वेज का क्वेश्चन है वो रिपीट में है, ठीक है, यानी कि लैंग्वेज सेक्शन में आपको रिपीट क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, यानी कि पैराग्राफ भी दो बार, क्वेश्चन भी दो बार, तो इसलिए इसका जो मेन पेपर में आपको ये सब चीज़ें देखने के लिए मिलेगी, जिससे आपको Answer Key चेक करनी थी। गद्यांश के बाद हम अब देखेंगे कविता के उसमें, यानी कि क्वेश्चन नंबर हंड्रेड देखते हैं, कविता किसके प्रति संवेदित है, यानी किसके तरफ है, तो वह आशा के ऊपर है, यानी कि आशा के ऊपर कविता की बात कही गई है। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक क्या कह रहा है, कविता में आशा का ध्यान क्यों कहा गया, ध्येय क्यों कहा गया, सॉरी, क्योंकि आशा का सहारा सबसे बड़ा सहारा होता है, यानी ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका आंसर। धन। तो इसका क्या हो जाएगा, आशा को धन्य क्यों कहा गया, तो इसका आंसर हो जाएगा आशा को सहारे सब सही होते हैं, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा तीन। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो देखते हैं, निराशा का, निराशा की, सॉरी, निराशा की, निराशा की निशा के क्या है, तो इसमें पैरा जब हम कविता देखेंगे तो अभी तक है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर।
क्वेश्चन नंबर 103 देखते हैं, कवि ने आशा को के सहारे किसका अस्तित्व बनाए रख रहने की बात कही तो वह है धरती की, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 104 देखते हैं, तो 104 देखते हैं, निराशा के में उपसर्ग और मूल शब्द के बारे में पूछा है, तो अगर आप देखेंगे तो निर प्लस आशा, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका आंसर। प्राचीन, क्वेश्चन नंबर 105 देखते हैं, प्राचीन का, प्राचीन का अर्थ क्या है? पूरब, यानी कि पूरब क्या आ गया इसमें, प्राची का क्या होगा? पूर्व। तो फिर ये एक, ये फिर दोबारा रिपीट क्वेश्चन है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर जो अब यहाँ से शुरू होंगे 106 से, वो होंगे पेडागोजी क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 106 कह रहा है, झारखंड के एक गांव में रहने वाली एक शिक्षिका अपनी मातृभाषा और हिंदी जानती है जो उसके घर के आसपास के आसपास में बोली जाती है। वह विद्यार्थी को अंग्रेजी सिखाती है और कौन सी भाषा भाषा अर्जन और कौन सी भाषा उस अधिगम। तो इसमें बताया गया है कि भाषा अर्जन और भाषा अधिगम के हमें अंतर करना है। तो वो कहाँ रहती है? झारखंड में रहती है, तो हिंदी भाषा जानती है, तो मातृभाषा और हिंदी भाषा को तो अर्जन के अंतर्गत आएगी और अंग्रेजी भाषा जो है उसकी अधिगम के अंदर आएगी, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा इसका वन, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, एक और दो सही है। क्वेश्चन नंबर 107 देखते हैं, 107 क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा विद्यार्थी को लिखना सीखने का विशिष्ट शिक्षा शास्त्र क्रम है? तो वो होगा, अगर आप देखेंगे तो विद्यार्थी से विशेष प्रकार के अनेक आकृति बनाना, पहले वो आकृति बनाता है ऐसे कि अगर वो क्या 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 भी लिखा है तो पहले आकृति से बस सीखता है वो, जैसे उसे ये सिखाएंगे क्या इस तरह बनता है, पहला हो जाएगा दो नंबर। फिर हो जाएगा सीधे रेखा और गोल द्वारा अक्षरों को लिखना है, यानी कि पहले आकृति हो गई, फिर उसे जैसे कि ये कौन सी आकृति दिखा रहा है, तो इस तरह से आकृति के बाद फिर उसे अक्षरों का गोल या इस तरह, और फिर बनावट, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा इसका तीन, दो एक तीन। क्वेश्चन नंबर 108 देखते हैं, 108 क्या कह रहा है, शब्द दीवार पर लिखे मुद्रित शब्दों का समूह, यानी कि जब स्कूलों में शब्द लिखे रहते हैं दीवारों पे जो बड़े आकार में होते हैं और कक्षा दीवार पर इस तरह लगाए जाते हैं कि वह दिखाई दें। इस शब्दों के माध्यम से साक्षरता को किस अवधारणा को, यानी कि अगर नहीं पूछा है और नहीं कौशल का नहीं है तो ध्वनि की बात है वो, और सब चीज़ें आपने देखा होगा जो छोटे बच्चों की क्लासों में कह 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 के लिखे रहते हैं और ए बी सी डी लिखे रहते हैं, तो उसका क्या रोल होता है, तो वो एक तरह से कठिनाई शब्द उचित या इस तरह के मूल शब्द को बच्चा सीख सके, इसलिए ध्वनि के नियम को समझाने की बात नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका तीन।
क्वेश्चन नंबर 109 देखते हैं। 109 क्या कह रहा है, कक्षा पाँच में काल के नियम समझाने के बाद अध्यापक का जोड़े में कार्य करवाती है। विद्यार्थी ए पाठ्यपुस्तक के वर्तमान काल और एक वाक्य को लेकर विद्यार्थी को भूतकाल सुनाती, भूतकाल में सुनाती है। सॉरी, विद्यार्थी ए अनुमान लगाती है कि वह वर्तमान काल क्या होगा। विद्यार्थी ए उसके अनुमान लगाने का अनु, आवश्यकता अनुसार वर्तमान में भूतकाल का वाक्य बताती रहती है। यह गतिविधि क्या है तो क्रिस की अर्जन गति, यानी एक तरह से वो एक बता कौन सा रही है और समझ कौन सा रही है, तो उसको ये हो जाएगा क्रिस की अर्जन अधिगम परिकल्पना। क्वेश्चन नंबर 110 देखते हैं। 110 क्या कह रहा है, एक अध्यापक कक्षा चार में दो के जोड़े का कार्य कराती है। वह विद्यार्थी ए को वेटर बनाती है और विद्यार्थी बी को ग्राहक बनाने के लिए कहती है, बनने के लिए कहती है, और प्रत्येक जोड़े को आपस में संवाद करने के लिए कहती है। तो ये सबसे कम यानी कि सबसे कम गतिविधि कौन से समय, तो शब्द संपर्क, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा चार। क्वेश्चन नंबर 111 देखते हैं। 111 क्या है, विद्यार्थियों की दृश्यात्मकता सीखने के लिए कौन से सर्वाधिक उपयुक्त है, तो वो होगा कल्पना और कल्पना करना और अंतिम दृश्य को विकल्प, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा चार। क्वेश्चन नंबर 112 देखते हैं। 112 क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सी गतिविधि कहानी पढ़ने के बाद विद्यार्थियों को निष्कर्ष निकालने और कौशल विकास करने के लिए कहती है। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो सही ना कि ये क्वेश्चन भी रिपीट है और आप इसे समझेंगे तो इसमें कहानी के अपने आप स्वयं कह मतलब एक तरह से स्वयं की बात आ जाएगी, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा उसका कहानी में आप स्वयं को कहाँ रखना चाहेंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर 113 देखते हैं। 113 क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सी गतिविधि अध्यापक द्वारा सहायता देने के उदाहरण नहीं है, तो नहीं है, पहले उस पर देख लेंगे। विद्यार्थी इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, विद्यार्थियों को एक ऐसी लघु कविता पढ़ने के लिए दी जिसे शुरू में ही कठिन शब्द और अर्थ लिखे होंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 114 देखते हैं। 114 क्या कह रहा है, विद्यार्थी के पूर्व संग पूर्व संग सीखने के लिए एक सौ चौदह क्या कह रहा है, विद्यार्थी के पूर्वसर्ग पूर्वसर्ग सीखने के लिए निम्न में से कौन सी निगम विधि निगम विधि क्या कह रहा है तो पूर्वसर्ग मतलब एक तरह से इसमें पहले उदाहरण दिया जाता है, उदाहरण के पहले नए प उप के प्रयोग के नियम बताए जाएंगे फिर उदाहरण। और अगर हम दूसरे लेके चलें तो उसमें पहले उदाहरण दिए जाते हैं और फिर नियम, तो इसमें हो जाएगा पहले नियम बताया जाएगा और फिर उदाहरण दिए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 115 देखते हैं। 115 क्या कह रहा है, भारत में सभी बच्चे आदर्श स्थिति में अपने विद्यालय, क्वेश्चन नंबर 115 देखते हैं, भारत में सभी बच्चे आदर्श स्थिति में विद्यालय शिक्षा मातृभाषा घर की भाषा में शुरुआत करते हैं और माध्यमिक स्तर तक दो या दो से अधिक भाषा के जोड़े जाते हैं। मतलब एक तरह से यानी कि फर्स्ट क्लास में आपने देखा होगा फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक मातृभाषा से मदर टंग में सिखाया जाता है और फिर उसके बाद तो उसके बाद जो सीखते हैं वो मातृभाषा आधारित बहुभाषा, यानी मातृभाषा के द्वारा ही वो बहुभाषा सीखता है। ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा इसका आंसर। 116 देखते हैं, 116 क्या कह रहा है, बच्चे डैश बच्चों द्वारा डैश को पढ़ाने में यानी कि पाठ्य पुस्तक है या टेक्स्ट बुक एक ऑथेंटिक स्रोत है यानी कि प्रमाणिक स्रोत है, तो उसे हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। ये ध्यान रखना, आप भी टीचर बनने वाले हैं तो टीचर को जो टेक्स्ट बुक है वो एक तरह से प्रमाणिक स्रोत है, यानी कि टेक्स्ट बुक जो होती है वो एक तरह से प्रमाणिक स्रोत होती है। जो रिफ्रेशर होती है वो प्रमाणिक स्रोत नहीं है, टेक्स्ट बुक प्रमाणिक स्रोत माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 117 देखते हैं। 117 का निम्न में से कौन सा भाषा सीखने के आकलन का सबसे प्रभावशाली उपकरण है, तो वो है अवलोकन। इसका आंसर हो जाएगा अवलोकन, ऑप्शन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर 118 देखते हैं। 118 क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा प्रमाणिक पठन सामग्री के उद्देश्य को प्राप्त करने में मदद करेगा, तो वो होगा किसी स्थानीय होटल के व्यंजन सूची यानी कि मेन्यू, एक तरह से ये उसकी बात कर रहा है, ऑप्शन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर 119 देखते हैं। 119 क्या है, किसी जटिल कथानक की संरचना को समझने के लिए कौन सी ऑनलाइन उपकरण विद्यार्थियों को सबसे अधिक मदद होगी, तो एक ऐसा मानचित्र यानी कि माइंड मैपिंग कार्यक्रम जिससे विचार को अलग अलग घटक में प्रस्तुत किया जाता है, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा इसका तीन, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इसका आंसर। लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर 120, एक विद्यार्थी ने नववर्ष के उत्सव पर आयोजित अनुच्छेद लिखा। तो ये नववर्ष के आयोजित वाला जो इस तरह का क्वेश्चन है पहली बार पूछा गया। देखते हैं हम, नववर्ष के दिन मेरे परिवार और मैंने अपने मित्र को आखिरी घंटे यानी कि लास्ट घंटे मतलब बारह बजने वाले से उससे पहले गिनती के समय आमंत्रित कर दिया। यानी कि जब आप देखते हैं कि बारह बजने वाले थे उससे पहले बहुत से काउंटिंग करते हैं कि दस नौ आठ इस तरह की चीज़ों पर आमंत्रित करा। हम केक की दुकान पर गए और केक बनाने के लिए और सजावट खाने पीने के वस्तु लेकर अपने और मेरे माता पिता ने गुब्बारे फुलाए और मेरे घर सजाने की मदद की। यानी कि उसके मित्र जो हैं उसके घर सजाने वाली बात हो रही। हमारे मित्र रात भोजी के मतलब रात भोजन के लिए आए और मित्र रात मध्य रात्रि तक रुके, यानी कि एक तरह से बारह बजे, क्योंकि न्यू ईयर का सेलिब्रेशन था। अनुच्छेद लेखन के संदर्भ में विद्यार्थी को सर्वाधिक रूप से किस पर अधिक ध्यान देना चाहिए तो वो होती है संरचना, क्योंकि इसकी जो संरचना है आपने देखा हो कहीं जो पहले की बात है वो बाद में कर दी और बाद की बात पहले कर दी, संरचना सही नहीं है इसकी, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका आंसर। अगर हम इस ठीक है जो हमने हिंदी के जो तीस क्वेश्चन देखे, यानी कि सात तारीख का जो हिंदी का पेपर देखा पेपर वन के, इसमें तीस क्वेश्चन देखे और तीस क्वेश्चनों के क्या क्या आंसर होने चाहिए वो देखे। और आप अभी जो टेलीग्राम का जो चैनल का लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उससे जुड़िए और उससे जुड़कर डेली क्या नाम उस पर एक से दो क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में मिलते हैं, तो क्विज़ के रूप में आप उसे करिए और अपने जो ज्ञान को है इजाफा करिए, मतलब उसे बढ़ाइए, क्योंकि डेली क्विज़ आएगा तो आपको कहीं ना कहीं आपको पता चलेगा कि आप कितने स्तर पर यानी कितनी तैयारी में चल रहे हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.